नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। गरुड़ जी द्वारा पूछे जाने पर भगवान श्री कृष्ण ने उन्हें कलियुग की भयावता का वर्णन किया है। श्री कृष्ण कहते हैं, सतयुग, त्रेतायुग, द्वापर युग और कलयुग, ये चार युग है। इन चारों युगों का अंत होने पर पृथ्वी पर प्रलय आता है और संपूर्ण जीवन नष्ट हो जाता है। चारों युगों में कलयुग ही सबसे भयंकर और दुखदायक है। कलयुग में जब पाप उसके अंतिम चरम पर होगा, धर्म का लोप हो जाएगा, तभी भयंकर प्रलय से इस सृष्टि का विनाश हो जाएगा। भगवान श्री कृष्ण ने कलियुग में स्त्री और पुरुष कैसे होंगे, उनके कर्म कैसे होंगे, उनका व्यवहार एवं आचरण कैसा होगा, इस विषय में विस्तार से वर्णन किया है। आइए आपको संक्षिप्त में बताते हैं भगवान श्री कृष्ण ने कलयुग का वर्णन किस प्रकार से किया है। श्री कृष्ण कहते हैं, कलयुग में जो बलवान होगा वही सभी का स्वामी होगा, चाहे वह किसी भी कुल में क्यों न उत्पन्न हुआ हो, वह सभी वर्णों से कन्या ग्रहण करने में समर्थ होगा। दूसरी बात, कलयुग में जिसके मुख से जो भी निकल जाएगा उसे ही शास्त्र समझा जाएगा। उस समय मनुष्य भूत, पिशाच, दानव, मुर्दे, मशान, ढोंगियों की पूजा करेंगे, उन्हें ही देवता माना जाएगा, वे उन्हें देवताओं के ऊपर स्थान देने लगेंगे। तीसरी बात, कलयुग में उपवास, व्रत, दान धर्म, तप आदि अपनी इच्छा के अनुसार, अपनी अपनी पसंद एवं रुचि के अनुसार ही करेंगे, कोई विधि का पालन नहीं करेगा। चौथी बात, कलयुग में थोड़ा सा ही धन प्राप्त करने पर लोगों को धनवान होने का गर्व हो जाएगा। मनुष्य धन का उपयोग केवल दिखावे के लिए करेगा, हर कोई स्वयं को धनवान अथवा अमीर दिखाने में लगा रहेगा। पांचवी बात, जो पति धनहीन होगा स्त्रियां उसे छोड़ देंगी। कलयुग में धनवान पुरुष ही स्त्रियों का पति होगा। जो मनुष्य अधिक धन कमाएगा वही स्त्रियों का स्वामी होगा। छठी बात, कलयुग में मनुष्य केवल दूध के लिए ही गाय का पालन करेगा, वह गाय की सेवा एवं उनका पूजन नहीं करेगा। सातवीं बात, श्री कृष्ण कहते हैं, कलयुग में मनुष्य का सारा धन घर बनाने में ही खर्च हो जाएगा, वह दान धर्म नहीं करेगा। प्रत्येक मनुष्य की बुद्धि केवल धन संचय में लगी रहेगी, वह आत्मज्ञान को समझने में बुद्धि का उपयोग नहीं करेगा। मनुष्य की सारी संपत्ति उपभोग में नष्ट हो जाएगी, वह किसी भी प्रकार के पुण्य कर्म में धन खर्च नहीं करेगा। सातवीं बात, कलयुग में स्त्रियां सुंदर पुरुषों की कामना में स्वेच्छाचारिणी होंगी, वह शास्त्र दंड धर्म किसी को नहीं मानेगी। स्त्रियां पापी तथा व्यभिचारी पुरुष से ही प्रेम करेंगी, सदाचारी और धर्म के पथ पर चलने वाले पुरुष से स्त्रियां द्वेष करेंगी। आठवीं बात, कलयुग में मनुष्य को अन्याय से धन प्राप्त करने में आनंद होगा, उसे दूसरों को दान करने में, भोजन कराने में सुख की अनुभूति नहीं होगी।
वह दूसरों को भूखा देखकर आनंदित होगा। नवी बात, कलयुग में लोग एक एक दमड़ी के लिए स्वार्थ करेंगे, किसी को एक दमड़ी की भी सहायता नहीं करेंगे। कलयुग के आने पर लोग बिना स्नान किए भोजन करेंगे, अग्नि देवता और अतिथि का पूजन नहीं करेंगे और ना ही पिंडोदक क्रिया करेंगे। कलयुग की स्त्रियां छोटे शरीर वाली, अति भोजन करने वाली, कम संतान उत्पन्न करने वाली और मंद भाग्य होगी। वे दोनों हाथों से सिर को खुजलाती हुई गुरुजनों और पति की आज्ञा का अनादर पूर्वक खंडन करेगी। कलयुग की स्त्रियां अपना ही पेट पालने में तत्पर, शारीरिक स्वच्छता से हीन अर्थात गंदा रहने वाली, कड़वी वाणी बोलने वाली तथा अधिक झूठ बोलने वाली होगी। कलयुग की स्त्रियां सदा दुराचारी पुरुषों की इच्छा रखने वाली होंगी। वे पराये पुरुषों के साथ स्वच्छंद होकर विहार करेंगी और व्यभिचारिणी होगी। कलयुग में राजा प्रजा की रक्षा नहीं करेंगे, बल्कि कर लेने के बहाने प्रजा का ही धन छीन लेंगे। कलयुग में योग, तपस्या और सात्विक भोजन के अभाव में मनुष्य अल्प आयु में ही मृत्यु को प्राप्त होंगे। कलयुग का अंत समय निकट आने पर स्त्री सात आठ वर्ष की आयु में ही संतान को जन्म देगी। बारह वर्ष की आयु में ही उनके बाल पक जाएंगे। कोई भी व्यक्ति बीस वर्ष से अधिक जीवित नहीं रहेगा। कलयुग में लोग मंद बुद्धि, व्यर्थ चिंतन करने वाले, दुष्ट चित्त वाले होंगे, इसलिए सभी अल्पकाल में ही नष्ट हो जाएंगे। जब मनुष्य यज्ञ, दान धर्म, पूजा पाठ आदि प्रकार के सभी कार्य बंद कर देंगे, तब समझ जाना चाहिए कि कलयुग का अंत निकट आ चुका है। जब धर्म के मार्ग पर चलकर भी मनुष्य को सफलता प्राप्त नहीं होगी, दान धर्म करके भी मनुष्य को दुख भोगने पड़ेंगे, तब समझ जाना कि कलयुग का अंत निकट आ चुका है। जब अल्पवृष्टि होने लगे, खेत अनाज उत्पन्न नहीं कर पाएंगे, सूर्यदेव अधिक तप्त एवं उष्ण हो जाएंगे, सभी प्रकार के फल रस से रहित हो जाएंगे और हर तरफ केवल शमी के वृक्ष ही दिखाई देंगे, तब समझ लेना कि कलयुग का अंत अब निकट आ चुका है। जब पाप करने पर मनुष्य को आनंद मिलेगा, पाप करने पर उसे बल मिलेगा, पाप से ही उसके सभी कार्य सफल होंगे और पाप कर्म करने से ही वे धनवान बनेंगे, तब समझ लेना कि कलयुग अब अंतिम चरम पर है और पृथ्वी का विनाश होने वाला है। तो इस प्रकार से विष्णु पुराण में कलयुग की भयावता के बारे में बताया है। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जय श्री कृष्ण लिखना ना भूलें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।